Hello dear students, this is ARK representing nrk9. जी हाँ, CS Professional New And Old Syllabus students, हर बार की तरह याद रखिएगा आपका चैनल nrk9 आपके लिए लगातार एग्जाम से पहले आप लोगों को प्रिपेयर करने के लिए important chapter wise question answer and quick revision series continue लेके आ रहा है। जी हाँ, इसी दौरान या ऑफकोर्स यहाँ पर भी मैं आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर के साथ कुछ क्वेश्चंस और उसके आंसर डिस्कस करूंगा। याद रखिएगा, कुछ क्वेश्चन मैं सॉल्व करूंगा, कुछ क्वेश्चन आपको सॉल्व करने हैं। एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर देखा जाए, ये दोनों चैप्टर जो कि मैं डिस्कस करने वाला हूं, ऑफकोर्स ये दोनों ही बहुत ही इंपॉर्टेंट है। I hope कि इसे आप पूरा देखें और पूरा समझें। अगर आपने अभी तक रिवीजन नहीं किया है तो याद रखिएगा ये एक अच्छा मौका है इस चैप्टर को रिवाइज करने का। याद रखिएगा एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ये मार्क्स के लिए बहुत ज्यादा स्कोरिंग एरिया है। चैप्टर इजी है, सो इन्हें अच्छे से समझिएगा, रिवाइज भी कर लीजिएगा और अगर याद है तो मेरे साथ में आंसर कीजिएगा। Alright, come to the screen. फटाफट से हम लोग सीखते हैं कि एक्चुअल, uh, क्या क्वेश्चन मैं डिस्कस करने वाला हूं। आप लोगों ने चैप्टर याद रखिएगा secretarial audit compliance management due diligence के अंदर आपने, uh, चैप्टर 14 एंड 15 I hope पढ़ लिया होगा। ऑफकोर्स एग्जाम आ गए हैं तो पढ़ ही चुके होंगे और शायद रिवाइज भी कर रहे होंगे या कर चुके होंगे। अगर याद रखिएगा ये चैप्टर जो है एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। याद रखिएगा मैंने यहाँ पर, जी हाँ मैं बार बार आपको याद रखिए इसलिए कह रहा हूं क्योंकि याद रखिएगा इसलिए कह रहा हूं एग्जाम में ना ये चैप्टर्स प्रोबेबिलिटी के साथ आते हैं और कहीं ना कहीं आप बनने वाले फ्यूचर सीएस हैं तो आपसे ऑफकोर्स एग्जामिनर एक्सपेक्ट करेगा कि क्या आपको ऑफकोर्स Auditor Opinion के बारे में नॉलेज है नहीं है, फॉर्मेशन के बारे में, ऑफकोर्स फॉर्मेशन ऑफ ओपिनियन के बारे में नॉलेज है नहीं है, डॉक्यूमेंटेशन के बारे में, रिपोर्टिंग के बारे में। Alright, so that's why I am saying कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। यहां पर डिटेल एनालिसिस करने के बाद में कुछ सिलेक्टेड क्वेश्चंस आपके लिए रखे गए हैं। मैं उम्मीद करता हूं कि याद रखिएगा ये क्वेश्चन जो है बहुत टॉप कैटेगरी के हैं, सो इन्हें जरूर ध्यान से कंसिडर कीजिएगा। ऑफकोर्स कुछ सारे कई सारे क्वेश्चंस हैं, अभी आपको सिर्फ क्वेश्चन 1 और 2 I think दिखाई दे रहा होगा। सो विदाउट वेस्ट टाइम हम लोग फटाफट से सेशन को आगे बढ़ाते हैं और डिस्कस करते हैं, ठीक है। अ, याद रखिएगा सेशन को पूरा देखिएगा because तभी कोई, कोई भी क्वेरी होगी तो आपकी क्वेरी मैं सही तरह से हैंडल कर पाऊंगा। और कोई भी क्वेरी होगी ऑफकोर्स कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं या मुझे भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं seven five six eight three eight seven six zero six पे। हाँ जी, seven five six eight three eight seven six zero six पे भी आप इसमें मुझे अपनी क्वेरी को व्हाट्सएप कर सकते हैं। ऑफकोर्स मैं क्वेरी को मैं फिर कह दूं आपको, बट विद इन 24 आवर्स आपका आंसर पक्का मिलेगा। ऑलराइट, पक्का मिलेगा क्योंकि नंबर ऑफ क्वेरीज होती हैं तो थोड़ा बहुत डिफिकल्टी आती है क्योंकि ऑफकोर्स हर एक क्वेरी इमीडिएटली अटेंड नहीं हो पाती है, बट विद इन 24 आवर्स आपकी क्वेरी का आंसर होगा। ऑलराइट, और not related to this, uh, you know what book, any book of CS Professional, alright, from any module. Anyways, now come to screen. Display please. Display में देखिएगा आपके पास भी क्वेश्चन आ गया होगा। प्लीज पहले आप एक काम कीजिएगा डियर ऑल, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। ऑफकोर्स स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। I hope clear होगा आपको। फर्स्ट क्वेश्चन देखिएगा क्या है, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, बहुत, अ, मजेदार बात कर रहा है वो, आपसे पूछ रहे हैं the modification on opinion can be qualified adverse disclaimer of the opinion depending upon the nature and severity and extremity of the matter under consideration. ये सिंपल है क्वेश्चन, बिल्कुल आपसे बहुत ही मजेदार सी बात पूछी, अगर आपने ऑफ कोर्स डिस्कस किया होगा, मैं आपको यहाँ बता दूं, आपने बेटा देखा होगा जब भी ओपिनियन दो तरह का होता है, आपने डिस्कस किया होगा, आपको पढ़ चुके होंगे, ओपिनियन दो तरह का होता है, एक मॉडिफाइड ओपिनियन, एक अनमॉडिफाइड ओपिनियन। यहाँ अगर unmodified opinion that's a good thing, अच्छी बात है, कंपनी का सब कुछ ठीक चल रहा है, लेकिन मॉडिफाइड ओपिनियन है तो इसको भी हम तीन कैटेगरी में रख लेते हैं। जनरली तीन कैटेगरी कौन कौन सी हो सकती हैं, आइए फटाफट से देख लेते हैं। जैसा कि क्वेश्चन में गिवन है, क्वालिफाइड की हम बात कर रहे हैं, क्वालिफाइड या हो सकता है एडवर्स, जो कि सबसे ज्यादा डेंजरस होता है, एडवर्स एंड डिस्क्लेम। अब डिस्क्लेमर के मतलब तो यही हुआ ना कि जी हाँ, डिस्क्लेमर का मतलब क्या हुआ यहाँ पर कि हो सकता है मेरे पास सफिशिएंट इंफॉर्मेशन नहीं है। सो सो फटाफट से समझते हैं बेटा, क्वालिफाइड की अगर हम बात करते हैं तो कब कहते हैं क्वालिफाइड ओपिनियन कब ड्रॉ होता है, सोचो याद करो, जब क्या होता है एंटिटी ने क्या नहीं किया है, not compile with what, not compile with applicable laws, applicable laws, alright. या फिर एक और सिचुएशन आ जाती है जहां हम बोलते हैं कंपनी फेल हो गया, company has failed to what, company has failed to what, what, give the reason, give the reason for not issuing, या इसे हम बोल सकते हैं नॉट गिविंग, ठीक है, नॉट इशूइंग या not giving what, unqualified qualified audit opinion. अब आपने अगर ध्यान दिया होगा बेटा, आपने ध्यान दिया होगा, यहां बोल रहे हैं या तो कह रहा है not compile with applicable laws, या तो कंपनी ने क्या नहीं किया, क्वालिफाइड ओपिनियन का मतलब क्या है, कंपनी ने क्या नहीं किया compile with the applicable laws, या फिर अगर ऑडिटर ने, जी हाँ ऑडिटर ने अपना ओपिनियन दिया, बट ऑडिटर के ओपिनियन देने के बाद में भी, I hope आपको ये बात समझ में आ रहा होगा, ऑडिटर के ओपिनियन देने के बाद भी क्या होता है, आपने ध्यान समझेंगे कि before submission of final report of audit audit report, you know what, auditor एक मीटिंग कंसल्ट करता है, आपको याद होगा शायद, ऑलराइट, uh, जिसके हम लोग हम लोग बोलते हैं एग्जिट मीटिंग। एग्जिट मीटिंग के अंदर होता है कि वो जो प्रिलिमिनरी फाइंडिंग्स होती हैं, ऑडिट फाइंडिंग्स होती हैं, ऑडिटर मैनेजमेंट के साथ डिस्कस करता है, ऑलराइट, जिसके अंदर you know what एक क्लैरिफिकेशन डिमांड की जाती है from the management before you know before I draw my conclusion और opinion on audited report. So before final report of the audit, you know उससे पहले डिस्कशन होता है। अब अगर मान लीजिएगा मैनेजमेंट के साथ में डिस्कशन हुआ, कुछ क्वालिफिकेशंस थी, ठीक है, और अगर उसको ऑफ कोर्स उसको अगर उन्होंने क्लैरिफाई नहीं किया मैनेजमेंट में, then you know what, auditor को फिर अपना ओपिनियन जो होगा वो मॉडिफाई करना पड़ेगा। Alright, now second one, screen please. Second अगर हम देखें तो एडवर्स। एडवर्स बेटा सिचुएशन ही खतरनाक है, नाम से खतरनाक है। एडवर्स कब आ रहा है? एडवर्स का मतलब ही ध्यान से अगर समझते होंगे, ध्यान से समझना बेटा, जब अफेयर ही कंपनी कैसे होंगे, अफेयर्स किसके बेटा, of the company, affairs of the company. अब यहां पर से खतरनाक बात क्या क्या है, कहता है sir are not in, are not in what, line with the, line with the objectivity, line with the objective, objective of the company, या फिर कहता है, या फिर नहीं है वो कैसे, are not with the government rules, जो गवर्नमेंट रूल्स बताए गए उस तरह से भी नहीं है। एंड एक्चुअली अगर यहाँ पे बोले तो यहाँ पे हम क्या बोलते हैं इसको, अगर आपको एक वर्ड याद होगा इसके लिए, हम इसको किस रेफर से मेंशन करते हैं, ग्रॉस नेग्लिजेंस की तरह से एग्जाम्पल। ग्रॉस नेग्लिजेंस मतलब, ग्रॉस नेग्लिजेंस मतलब ग्रॉसली जो मिसस्टेटेड। जब ये ग्रॉसली मिसस्टेटेड होता है ना तो अक्सर ये एक इंडिकेटर बन जाता है, आपने सुना होगा, it's a indicator of, of fraud, it's indicator of fraud. मैं उम्मीद कर रहा हूं आपको ये, आप, आपने पढ़ा होगा, आपको याद होगा। मैं सिर्फ इस सीरीज में आपको रिकॉल करवा रहा हूं चीजों को, ताकि आपने पढ़ा तो फटाफट सब रिवाइज हो जाए। याद रखिएगा, मैं आपको फिर क्लियर कर दूं, एग्जाम प्रिपरेशन करने का जो बेस्ट स्ट्रैटेजी होता है वो याद रखिएगा, वो ऐसा नहीं है क्योंकि कंटिन्यूस एग्जाम है, आपको, आपको कॉन्सेप्ट को समझना है और उन्हें रिकॉल करना है। और आपका ड्राफ्टिंग अच्छा है तो उन्हें सिर्फ एक सही फॉर्म में ड्राफ्ट करना है, टेक्निकलिटी को समझना है। Alright, that's why I am just giving you some kind of you know trick और क्लू कि अरे देखो इसका मीनिंग ऐसे है, ताकि आपको याद आ सके पूरा कॉन्सेप्ट। बाकी मैंने फिर भी यहाँ पे आपको बेसिक बता दिया है कि क्वालिफाइड ओपिनियन कब ड्रॉ करते हैं, एडवर्स कब बन रहा है वो, और डिस्क्लेमर कब बन जाएगा। डिस्क्लेमर में और सिंपल सी बात है, suppose you know what auditor ने अपना कोशिश किया, कोशिश किया मतलब to collect the audit evidences, alright, but due to मान लीजिएगा रीजन ज्योग्राफिकल कंडीशंस या नेचुरल क्लैमिटी, या हम बोल सकते हैं you know what different location of branch offices, it may be possible, it is not necessary but may be possible. And auditor ने अपनी तरफ से भी, अपनी तरफ से भी अल्टरनेटिव मेथड भी अप्लाई करके देख लिया to obtain such audit evidence, वो भी उसे नहीं मिला। समझ रहे हैं आप? डिस्क्लेमर कब होता है? जब उसके पास sufficient appropriate audit evidences collect ही नहीं हो पा रहे होते हैं और ऑडिटर को अपना ओपिनियन ड्रॉ करना है। तो सोचने वाला बात है कि जब ऑडिटर के पास ऑडिट एविडेंसेस अवेलेबल नहीं होंगे, और वो कुछ भी हो सकता है, ज्योग्राफिकल इशू की वजह से हो सकता है जैसे मैंने बताया आपको, या नेचर ऑफ क्लैमिटी की वजह से हो सकता है, या मैनेजमेंट ने ही वो सफिशिएंट ऑडिट एविडेंसेस आपको प्रोवाइड नहीं किए हैं। सो जनरली वहां पर याद देखिएगा, मैं आपको बताऊं, disclaimer opinion is not a kind of opinion, क्योंकि वहां ओपिनियन ड्रॉ ही नहीं होता है। ऑलराइट, ड्रॉ नहीं होता तो उसमें एक आपको, आपको ऑडिटर को अपना रिपोर्ट में मेंशन करना पड़ता है, you know what, it's mandatory कि उसका रीजन क्या है, क्यों आप अपना ओपिनियन ड्रॉ नहीं किए हैं, तो आपको वो मेंशन करना पड़ता है। I hope ये आपको तीनों टर्म्स समझ में आई होंगी। Anyways, screen please. Now come to the next question, फटाफट से डिस्कस करते हैं। ऑलराइट, क्वेश्चन नंबर सेकंड जो है बेटा वो आपसे पूछ रहा है, auditor report includes a separate section with heading auditor's responsibility. This question is important, very important, that will state or express the opinion of the auditor. Comment. अब आपको याद हो बेटा, अगर आपने पढ़ा होगा कि ऑडिटर की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, देखिए रिस्पॉन्सिबिलिटी जब वो ऑडिटर अपना ओपिनियन ड्रॉ कर रहे हैं और रिपोर्ट के टाइम पर उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि उन्होंने कुछ इंपॉर्टेंट स्टेप्स फॉलो किए होंगे। इंपॉर्टेंट स्टेप्स का मतलब कि जो उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी की तरफ बनते हैं। लेट्स एग्जांपल ऑफ इट. मैं आपको थोड़ा सा हिंट देता हूं, फिर मैं आपको जरूर इसका आंसर भी ड्रॉ करके बताऊंगा ताकि आपको ये रिकॉल हो जाए। याद आ गया तो बहुत अच्छी बात है। Like let's example of it, it's a responsibility of the auditor to ensure that whether the you know what while he conducting the audit the auditor has complied with the applicable auditing standards. ये रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑडिटर का, याद रखिए उन्हें फॉलो करना जरूरी है। ऑलराइट सर, एक बार आंसर लिख ही दीजिए ना। ऑलराइट ठीक है, डिस्प्ले पे आइएगा, डिस्प्ले प्लीज आइएगा, हम इसका आंसर ड्रॉ कर लेते हैं फटाफट से ताकि कोई भी डाउट नहीं रह जाए। आइएगा, इसमें कुछ टर्म्स होते हैं, देखिए क्या अगर रिस्पॉन्सिबिलिटी में ध्यान देंगे वो कि ऐसे समझेगा, whether whether auditor audit conducted audit conducted audit aha audit conducted as per applicable audit standard. अब applicable audit standard अगर हम बात करेंगे, हमको इनको फॉलो करना जरूरी है, प्लस जो कि रेगुलेटरी रिक्वायरमेंट्स होंगी उसको फॉलो करना है। अगर हम सेक्रेटरी ऑडिट करें तो आईसीएसआई का हमको बात मानना है, प्लस जो कि रेगुलेटरी रिक्वायरमेंट होंगी इस पर्टिकुलर ऑडिटी के ऊपर, पर्टिकुलर ऑडिटी की जो होंगी बेटा उसको हमको फॉलो करना होगा। ऑलराइट, तो इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है बेटा। ऑलराइट, एंड क्या इंश्योर करता है auditor obtain what auditor obtain क्या करता है बेटा, आपको याद होगा रीजनेबल एश्योरेंस जरूरी नहीं है। Reasonable assurance regarding what, reasonable assurance. अब एश्योरेंस किस चीज की होनी चाहिए सोच के देखिएगा, जो कि स्टेटमेंट्स प्रिपेयर किए हैं, स्टेटमेंट्स हैं या रिकॉर्ड्स हैं, ठीक है, आपको याद होगा रिकॉर्ड्स हैं, या हम बात करते हैं जो भी डॉक्यूमेंट्स हैं, क्या जो कि कौन कर रहा है, maintain maintain by auditee, maintain by auditee कैसे होना चाहिए, free from free from what, misstatements. तो ये भी तो उसको इंश्योर करना पड़ेगा ना, रीजनेबल एश्योरेंस अपनी उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है, वो कैजुअली इसको ट्रीट नहीं कर सकता है, उसको रीजनेबल इंश्योर करना पड़ेगा। जो भी स्टेटमेंट प्रिपेयर किए हैं, रिकॉर्ड्स एंड डॉक्यूमेंट्स हैं जो कि ऑडिटी मेंटेन कर रहा है, वो free from what, misstatement से फ्री होने चाहिए। फ्री का मतलब वो क्लैरिटी होनी चाहिए, एक्यूरेसी होनी चाहिए। ऑलराइट, आपने और देखो बेटा ध्यान से, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसे इग्नोर ना कीजिएगा, एग्जाम में पूछ सकते हैं आपसे। ऑलराइट, इसके अलावा हम देखें ऑडिटर रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है। ऑडिटर रिस्पॉन्सिबिलिटी, ऑडिटर रिस्पॉन्सिबिलिटी जो होती है वो only for what, only for किस चीज के लिए होती है, आपको याद होगा, only for express, Opinion, opinion, opinion regarding, अब किस पे ओपिनियन दे रहा है वो, जो जो इंफॉर्मेशन वो कहां से होगी, जो आपने सोचिएगा कौन सा ओपिनियन किस पे बेटा बेस होगा उसका, आप सोचने वाला बात है किस पे, ऑन एविडेंसेस। इसके अलावा थोड़ा ना होगा। एविडेंसेस जो कि जहां से आए होंगे, आपने एविडेंसेस कलेक्ट किए हैं, या फिर ऑब्जर्व करो बेटा एविडेंसेस कलेक्ट किए होंगे, या फिर याद करो, याद करो जल्दी, या फिर इंफॉर्मेशन जो रिसीव हुआ होगा, इंफॉर्मेशन रिसीव किया होगा ड्यूरिंग द ऑडिट, या फिर, या फिर बेटा और क्या होगा, रिकॉर्ड्स, रिकॉर्ड्स किसने मेंटेन किए होंगे, आप सोचने वाली बात है, maintain by what, by whom, by auditee. Alright, और क्या हो सकता है, और सोच के देखो, रिस्पॉन्सिबिलिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से हम सोचे तो ऑडिटर क्या चीज और इंश्योर करनी चाहिए, क्या उसको यह ऑब्जर्व करना होगा कि क्या ऑडिटी ने, याद रखिएगा क्या ऑडिटी ने बेटा फॉलो किया है, ऑडिटी फॉलोड what, followed किस चीज को बेटा, applicable, applicable what, laws, regulations, acts. कब, ये खास तौर से कब ध्यान देना जरूरी है, वाइल ऑडिटी क्या करता है, परफॉर्मिंग, परफॉर्मिंग क्या, any corporate action, corporate action. मुझे उम्मीद है कि आप लोगों ने पता होगा ना, बहुत सिंपल सा बात है। कॉर्पोरेट एक्शन, मान लीजिएगा एग्जांपल के तौर पे बोनस इशू की बात हो रही है या डिविडेंड डिक्लेरेशन का बात हो रहा है, तो क्या ऐसे टाइम पर और भी कॉर्पोरेट एक्शंस होंगे, मैं जानता हूं उम्मीद है आपको याद होगा। तो क्या ऑडिटी ने ऐसे टाइम पर जब कॉर्पोरेट एक्शंस लिए जा रहे थे, कॉर्पोरेट एक्शंस फॉलो किए जा रहे थे, ऑफ कोर्स परफॉर्म किए जा रहे थे, तो क्या लॉ उसने एक्ट्स रूल्स रेगुलेशन फॉलो किया? लेट्स एग्जांपल ऑफ इट, अगर लिस्टेड एंटिटी है तो क्या उसने एलओडीआर के कंप्लायंसेस को फॉलो किया नहीं किया गया है? ऑलराइट, कॉर्पोरेट एक्शन लेते वक्त क्या उन्होंने एडवांस में बुक क्लोजर का नोटिस दिया नहीं दिया है? ऑलराइट, बुक क्लोजर का ड्यूरेशन कितना था थ्रू आउट द ईयर? सो ये रिस्पॉन्सिबिलिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे हम लोग, जो कि ऑडिटर रिस्पॉन्सिबिलिटी होगा जब अपनी Auditor repot फ्रेम करते हैं। ऑलराइट, आई होप ये क्लियर होगा आपको क्वेश्चन का। आपने आई होप आप हर बार बीच में उसका एक स्क्रीनशॉट ले रहे होंगे, मैं उम्मीद करता हूँ, ठीक है, आपके, आपके रिकॉर्ड के लिए बहुत अच्छा रहेगा। एंड मैं आपको बहुत तक ये कह सकता हूँ, um, आप ऐसा नहीं हो एग्जाम से जब फ्री हो जाएं तो uh, कभी आप बैठ के इन क्वेश्चंस को कंसीडर करें तो आपके क्वेश्चन पेपर में ना दिख जाएंगे क्वेश्चन सारे। ऑलराइट, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि मेरा आईसीआईसीआई कोई कॉन्टैक्ट है डायरेक्ट जहां से मैं सिक्रेटली क्वेश्चन ले रहा हूँ, ऐसा nothing is like that, it's all because of my experience, that's what I am saying. And मैं प्रोफेशनली इन चीजों को देखता हूं, that's what I am telling you. Okay, anyways, next question please.
और this question is also very important, difference between audit plan and audit program. Dear all, actually ये क्वेश्चन कई तरह के फॉर्म में भी पूछ सकते हैं आपसे, वो ऑडिट प्लान को ही पूरा कंसिडर कर सकते हैं, ये ऑडिट प्रोग्राम के बारे में डिस्कस कर सकते हैं। ये उम्मीद कर रहा हूँ बहुत सिंपल क्वेश्चन है और आपने अगर ये चैप्टर पढ़ा है ना तो ये आपको पक्के से आता होगा। फिर भी still I am telling you नहीं आता है, मैं हेल्प करूंगा आपका क्वेरी डेफिनेटली जिन जिन स्टूडेंट्स का आपको क्वेरी आ रहा है मैं उनको आंसर कर रहा हूं, इसका भी आंसर करूंगा। बट मैं देखिएगा मेरा पर्पज यहाँ पर यही है कि हम आपस में शेयर कर सकें। अगर मैं सब कुछ बता दूंगा तो आपके लिए बहुत रिलैक्सिंग जोन हो जाएगा और आप देखिए मैं आपको इतना कंफर्टेबल जोन देना नहीं चाहता हूँ, because अगर आपको बहुत आपको सही सब कुछ समझा दूंगा आप सिम्स लेंगे देख लेंगे, पर आप अगर बुक जाके नहीं खोलेंगे ना तो याद देखिएगा आपकी एफर्ट्स में कमी रह जाएगी। एनीवेज ये मेरा अपना पर्सनल ओपिनियन है, अपना experience, that's what I am telling you. Okay, now next question is, let's understand the board of directors of ABC Limited seeking your advice. Display please. Seeking your advice regarding the steps should be followed for ensuring the compliance of the applicable laws. देखिए क्वेश्चन समझेगा वो किस लिए मांग रहे हैं advice. Steps should be followed for regarding what, ensure करने के लिए the compliance of the applicable laws. Alright alright alright. देखिए एक बात समझिएगा, क्वेश्चन इंपॉर्टेंट, देखिए इंपॉर्टेंट एग्जाम में आपसे पूछा जा सकता है कि क्या क्या स्टेप्स फॉलो किए जाने चाहिए by the board of directors. Of course company company क्या क्या स्टेप्स फॉलो करे ताकि क्या हो सके, वो कंपाइल कर सके अपने एप्लीकेबल लॉज के साथ में। ये एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन ये भी। ऑफ कोर्स ये प्रैक्टिकली याद देखिएगा, प्रैक्टिकली स्पीकिंग मैं आपको बता दूं अक्सर ये क्वेश्चन अराइज होता है। आप प्रैक्टिस में जाएंगे तब भी और आप कंपनी के साथ जॉब करेंगे, ऑफकोर्स कंपनी को अपनी सर्विसेज देंगे तब भी, ये दोनों टाइम सिचुएशन में क्वेश्चन आता ही आता है, प्रैक्टिकली आता है। सो I am expecting कि इस हिसाब से बिल्कुल आपसे आपको कंसिडर कर सकता है कि अब ये क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है। Alright, so let's discuss this question answer. आइएगा सी अब स्टेप्स क्या क्या हो सकते हैं आपसे, बिल्कुल ही फ्रेम हो सकता है बेटा, सो पे अटेंशन। याद है तो सपोर्ट साथ में डिस्कस कर लीजिएगा फटाफट से। ओके, पहला स्टेप्स क्या लेना चाहिए कंपनी को, कंपनी पास क्या होना चाहिए, company should have what, company should have what, documented एक इन्वेंट्री होनी चाहिए, या ऑफकोर्स एक डॉक्यूमेंट प्रिपेयर कीजिएगा ताकि आप या क्या कर सकें। देखिए डॉक्यूमेंटेड, देखिए डॉक्यूमेंटेड का मतलब क्या हुआ कि आपको एडवांस में आपके पास नॉलेज हो कि आपकी एप्लीकेबिलिटी लॉस क्या है, एप्लीकेबल लॉस क्या है। So documentary, documented inventory of every, किस चीज के लिए, applicable laws, regulations and contractual contractual obligations, contractual obligations. Alright, ये जनरल जनरल एस्पेक्ट्स हम लोग फटाफट डिस्कस करते हैं। और क्या होना चाहिए सोच के देखिए, company should share what, company should share, company should document country, company company should have, company should have documented inventory of every applicable law, regulation, contractual obligations. ये एडवांस में कंपनी को प्रिपेयर करना चाहिए। फिर कंपनी को क्या करना चाहिए, कंपनी शुड व्हाट, शेयर, क्या शेयर करना चाहिए, रिलेटेड, ताकि हर किसी को पता, related agenda, एजेंडा, ठीक है, या हम बात करेंगे कंपनी के मिनट्स, क्योंकि यहीं सब कुछ डिस्कस हो रहा है, तो यहीं से हमारी लीगल ऑब्लिगेशन भी बन रही है कंपनी की, जो प्रोसीजरल रिक्वायरमेंट्स बनेंगी, प्रोसीजरल रिक्वायरमेंट्स, ऑलराइट, विद किसके साथ शेयर करना चाहिए, with those people, with those people who are related to the matter. अब भैया ये इंपॉर्टेंट बात है, कंपनी में आपने, मैं उम्मीद करता हूं आपने कॉन्सेप्ट पढ़ा होगा, मैं मैं जहां तक समझ रहा हूं आपने कॉन्सेप्ट समझा होगा Chinese wall. See, my point is that what I am telling you here, talking about what I am talking about Chinese wall. See, हर एक डिपार्टमेंट की अपनी की स्पेसिफिक इंफॉर्मेशन होती है, ऑलराइट, कंपनी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर एक डिपार्टमेंट की अपनी स्पेसिफिक इंफॉर्मेशन होती है, वो इंफॉर्मेशन हर डिपार्टमेंट सर्कुलेट नहीं होती है, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल लीगल डिपार्टमेंट की ड्यूटी है कि वो कंसीडर करे कंपनी के लीगल इश्यूज को, ऑलराइट। वहीं फाइनेंस डिपार्टमेंट की ड्यूटी है कि वो फाइनेंशियल एस्पेक्ट को कंसीडर करेगा, ठीक है। मैं छोटा सा एक ब्रीफ देने की कोशिश कर रहा हूं आपको। So the point is that कि जिस कंपनी में ऑफ कोर्स जिस डिपार्टमेंट के लिए स्पेसिफिक डिपार्टमेंट वाइज अगर कोई लीगल रिक्वायरमेंट्स हैं, कंप्लायंसेस रिक्वायरमेंट्स हैं, तो वो उसी का कंसर्न है, आप उसी के साथ वो एजेंडा शेयर करेंगे। You know what, मैंने अपने एक्सपीरियंस में ऑब्जर्व किया है कि आप याद रखिएगा, आप जब भी इंफॉर्मेशन शेयर करेंगे, so you should understand to what authority, to to what that, you know, authority का मीनिंग क्या समझ में आ रहा है यहाँ पे, the authority should be clear कि आप किसको रिपोर्टिंग कर रहे हैं, ठीक है, और वो किससे या किसके अथॉरिटी में आती है वो ट्रांजैक्शन, वो उनका ड्यूटी बनता है। सो, अगर कंप्लायंसेस, इफेक्टिव कंप्लायंसेस, एप्लीकेबल कंप्लायंसेस आप चाहते हैं कि प्रॉपर कंप्लायंस हो कंपनी के अंदर, ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, तो ये कंफर्म होना जरूरी है कि वो इंफॉर्मेशन क्या एमडी तक जाएगा, ठीक है, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर का नॉलेज होना चाहिए, सीईओ का नॉलेज चाहिए, या फंक्शनल हेड जितने भी कंपनी के अंदर फंक्शनल हेड्स हैं, क्या वो किन किन से रिलेट कर रहा है, ऑलराइट। सो ये इंपॉर्टेंट है कि हम लोग शेयर करें what, share the related agenda minutes with those people who are related to the transaction. Sir और क्या हो सकता है, आइए देखते हैं फटाफट से। आ, इसके अलावा देखो बेटा, आप क्या करना चाहिए, आप इंश्योर करने के लिए क्या करें, कंडक्ट कंप्लायंस असेसमेंट। अब आप देखो, सोचो, आपको पता लग जाएगा ना कि किसका क्या लेवल है, तो कंप्लायंस असेसमेंट करने से क्या फायदा मिलेगा, असेसमेंट करने से स्टेटस पता लगेगा। तो कैसे कंप्लायंस असेसमेंट करके क्या बेनिफिट मिलेगा, सोच के देखो। आपको ये पता लगेगा कि कंपनी का स्टेटस क्या है, कंपनी का कंप्लायंस स्टेटस क्या है, या हम बोलेंगे ऑडिट कंफर्म कर सकते हैं आप, आप ऑडिट करें, उसकी ऑडिट रिव्यू ले सकते हैं टाइम टाइम करके, ऑलराइट। इससे भी आपका इंश्योर होगा कंप्लायंस लेवल, ठीक है। एंड क्या कर सकते हैं सर, और सोचिएगा, सोचो सोचो सोचो, एक इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट जो कि अक्सर कंपनीज में बहुत कॉमन है, एक्सचेंज करना what, emails, exchange emails, exchange emails with the legal. आप सोचना खुद सारे लोग आएंगे अब, फंक्शनल हेड्स, फंक्शनल हेड्स साथ में प्लस कंप्लायंस टीम है, कंप्लायंस ऑफिसर है, रिगार्डिंग what, किस लिए करना होता है आपको सोच में देखिएगा किस लिए, with the information, with the information, जो कौन सी इंफॉर्मेशन बेटा, on compliance obligation and skills. See देखिए हर एक, मैंने कहा ना अभी, हर एक डिपार्टमेंट का अपना एक रिस्पॉन्सिबिलिटी बनता है, तो ईमेल एक्सचेंज के थ्रू भी ताकि इंश्योर हो सके डिपार्टमेंट वाइज कंप्लायंसेस हो रहे हैं। सीईओ कंपनी में काम कर रहे हैं तो सीईओ की क्या ड्यूटी बनती है, आपने देखा होगा चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर हैं तो उनकी क्या ड्यूटी बनती है कंप्लायंसेस के रिगार्डिंग, कंपनी सेक्रेटरी अगर जॉब कर रहे हैं उनकी क्या ड्यूटी बनती है। ऑफ कोर्स ये छोटी छोटी एस्पेक्ट्स हैं। सो जनरली कंपनी में कोई प्रोसीजर से रिलेटेड एस्पेक्ट्स होंगे उनका कंपाइल होना जरूरी है। प्रोसीजर नहीं है तो एक्ट की कोई एप्लीकेबिलिटी स्पेसिफिक हो रही है, जैसे जैसे हम बोलते हैं तीन तरह से टाइमलाइन कंप्लायंसेस हो सकते हैं, ठीक है। टाइमलाइन कंप्लायंसेस है तो वो टाइमली होने चाहिए, प्रोसीजरल कंप्लायंसेस हो सकते हैं तो प्रोसीजरल कंप्लायंसेस है, वो टाइमलाइन कंप्लायंसेस किस किस पर्टिकुलर फंक्शनल हेड के अंदर है। वही अगर हम बात करें कि अगर प्रोसीजरल रिक्वायरमेंट्स की बात करें, प्रोसीजरल कंप्लायंसेस की, तो किस पर्टिकुलर फंक्शनल हेड के अंदर है, कंप्लायंस टीम और कंप्लायंस ऑफिसर के क्या रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं। So it should be you know what clear in advance. Alright, चलिए अब अगर हम देखते हैं next question, the effective, of course display please, the effective audit execution is based on audit plan and the efficiency of the audit team. Discuss. अब इस क्वेश्चन को बहुत ध्यान से देखिएगा, ये कहता है effective audit execution, the question is about the effective audit execution is based on the audit plan, of course, and efficiency of the audit team. ये बहुत रियलिटी आप जानते होंगे, आपने पढ़ा होगा। अगर पहला स्टेप ही देखेगा ऑडिट प्रोसेस का, ऑडिट अगर हम प्रोसेस की बात करें तो पहला स्टेप अगर देखते हैं तो प्लानिंग होती है, आपने पढ़ा होगा, फिर होता है execution and then reporting. Alright, execution reporting. Planning stage अगर प्रॉपर नहीं है, मींस अगर कलेक्शन ऑफ एविडेंसेस, जी हाँ, प्रिलिमिनरी स्टेप ही अगर प्रॉपर नहीं है, सो एग्जीक्यूशन में गड़बड़ आएगा। अच्छा, एग्जीक्यूशन करते वक्त दोनों बात इंपॉर्टेंट है, इफेक्टिव टीम भी चाहिए आपको, मतलब किसका क्या रोल होगा, किसको क्या टास्क असाइन किया जा रहा है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल है यहां पर। सो, यहां पे कहने का मतलब effective audit execution is based on what, audit plan and efficiency of the audit team. Discuss. अब लेकिन ऑडिट एग्जीक्यूशन के अंदर क्या क्या बातों को और कवर करेंगे, जी हाँ, तभी तो एक इफेक्टिव एग्जीक्यूशन हो पाएगा। सो लेट्स डिस्कस, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, आइए इसको भी देख लेते हैं एक बार, क्या क्या बातें कवर की जाएंगी, सोचिएगा। आइए, देखिए जनरली हम अगर देखें एग्जीक्यूशन के लिए ना, तो हम कुछ ऑडिट एग्जीक्यूशन के टाइम पे सैंपलिंग बड़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। ऑफकोर्स सैंपलिंग, और सैंपलिंग के भी अलग अलग तरीके से आपने देखा होगा। सैंपलिंग हम करते हैं किसकी, वेरियस ट्रांजैक्शंस की। सर सैंपलिंग का मीनिंग आई होप जानते होगे, फिर भी बता देता हूं। तो अच्छा, आपने एक बात देखा होगा, सुनिएगा, और सैंपलिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से समझना एक इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है क्या। देखिए कंपनी में throughout the year number of transactions हुए, मान लीजिएगा नंबर ऑफ ट्रांजैक्शंस हुए। Let's example of it, share transfer को लेके बहुत सारे ट्रांजैक्शन हुए या शेयर ट्रेडिंग्स को लेके बहुत ज्यादा ट्रांजैक्शन हुए, लेकिन ऐसा नहीं हुआ होगा कि throughout the year every month जबरदस्त तरीके से ट्रेडिंग वॉल्यूम था। ऑलराइट, ट्रेडिंग वॉल्यूम ऐसा नहीं है कि बहुत जबरदस्त हर एक मंथ में रहा होगा, नहीं। अब लेकिन हमको थ्रू आउट द ईयर अगर मैं एक एक ट्रांजैक्शन को अगर मैं ऑब्जर्व करूं, मींस ऑडिट करते वक्त, इट मींस दैट कि मुझे ड्यू टाइम के अंदर, ऑफकोर्स ड्यू जो टाइम लाइंस है उसके अंदर मुझे ऑडिट जो कंप्लीट करनी पॉसिबल ही नहीं हो सकता। So what I need to do, I will select certain samples. Let's example of it. जिस मंथ में हाई ट्रेडिंग वॉल्यूम होगा मैं उसे सेलेक्ट कर लूंगा। Alright, it's not a you know what appropriate method, but some it gives some you know what assurance about the transaction. क्योंकि बहुत ज्यादा ट्रांजैक्शन जब हो रहे होते हैं तो कहीं ना कहीं कुछ गड़बड़ होने का चांसेस भी बहुत ज्यादा होता है। नॉर्मल ट्रेडिंग्स में ऐसा नहीं होता है, ये एक हम बोल सकते हैं एक प्रिजम्पशन है। ऑलराइट, सो हम ऐसा क्या करेंगे, हम सैंपलिंग लेना स्टार्ट करेंगे। Sampling means sampling of the transactions. Alright, so execution के लिए क्या करना है आपको, सैंपलिंग। पहला काम सैंपलिंग ऑफ वेरियस ट्रांजैक्शंस। फिर से किसी से सैंपलिंग लेंगे, आइएगा। फिर क्या होगा, testing of control, testing of control. अब देखिए ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, कंपनी का इंटरनल कंट्रोल सिस्टम कैसा है, इंटरनल कंट्रोल सिस्टम कैसा है, तो कहीं ना कहीं ये भी एक बहुत हद तक, एक छोटी हद तक हमको एश्योरेंस देता है सैंपलिंग करते वक्त। ऑलराइट, फिर दूसरा स्टेप हम लोग परफॉर्मिंग की बात करेंगे। परफॉर्मिंग, परफॉर्मिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर देखें तो क्या क्या चीज आएंगी, कंट्रोल टेस्टिंग प्रोसीजर, कौन सी रिपोर्टिंग किस तरीके से किस अथॉरिटी को की जाती है, कौन किस एक्ट के लिए लायबल होता है, तो ये एनालिसिस करना बहुत जरूरी है। फिर क्या करेंगे, एनालिटिकल, एनालिटिकल क्या होगा बेटा, प्रोसीजर फॉलो किया जाएगा। Alright sir, and substantive test control, performing what, substantive, substantive test of details, the nature of the किसका बेटा, सब्सटैंटिव जो होंगी। ऑलराइट, एंड एंड क्या हो सकता है बेटा, एग्जीक्यूशन टाइम पर आइडेंटिफाई करेंगे इवेंट्स को, ऐसे इवेंट्स जो कि इंपैक्ट कर सकते हैं Auditor Opinions को, identification of events सर एग्जांपल के तौर पे मान लीजिएगा कोई मर्जर है, आईपीओ है, कॉर्पोरेट एक्शन लिए जा रहे हैं, ऑलराइट, चेंज इन मैनेजमेंट हो रहा है, ऐसी भी कुछ सिचुएशन आ सकती है। एग्जांपल देके समझा रहे हैं आपको, ठीक है। या हम क्या कर सकते हैं बेटा, रिव्यू के टाइम वो रिव्यू कर सकते हैं। रिव्यू किसी को करेंगे बेटा, रिव्यू ऑफ वर्किंग पेपर्स। आपने ये भी समझा होगा working papers, review of working papers. So execution के टाइम पर याद फोर्स रखिएगा, याद रखिएगा एग्जीक्यूशन के टाइम पर ये अलग अलग तरीके की टास्क को कवर किया जाता है, ये अलग अलग तरीके की एक्टिविटीज जो एग्जीक्यूशन टाइम पर आती हैं। But the point is that you know अगर क्वेश्चन का हम और थोड़ा ध्यान से देखें, सो ये पॉसिबल कब होगा? इफेक्टिव अगर हम लोग बात करेंगे एग्जीक्यूशन का, तो अच्छी एग्जीक्यूशन जब भी पॉसिबल होगी जब उसके लिए एक राइट आपके पास प्लान हो, अप्रोप्रिएट प्लान हो, सफिशिएंट ऑडिट एविडेंसेस कलेक्ट हो, प्रिलिमिनरी आपने ऑडिट एविडेंसेस कलेक्ट किए हो, ठीक है। सेकंड, आपके पास में एक इफेक्टिव ऑडिट टीम भी होनी जरूरी है। ऑलराइट, मतलब इसके पर्सनल अब जो आपकी टीम होनी चाहिए, देखिएगा वो स्किल्ड हो, एक्सपीरियंस्ड हो, और उस उस एक्सपर्टी के अकॉर्डिंग उनको वर्क असाइन किया जाए जिसमें उनकी एक्सपर्टी है। Alright, now the second thing is that क्या इफेक्टिव एक्शंस या ऑफ कोर्स क्या एक्टिव एक्टिविटीज की जाएंगी एग्जीक्यूशन में, वो मैंने आपके साथ में कुछ अभी डिस्कस करी है। ऑलराइट डियर ऑल, मैं यहाँ पर आपको एक नॉलेज में एक बात जरूर डाल दूं पहले, याद देखिएगा इंपॉर्टेंट है आप सबकी जानकारी के लिए। uh, इसके तर, इस मेथड से आप देखिएगा, अगर आपने इसे सिंसियरली देख लिया है, ऑफकोर्स देखा होगा, CS Professional के स्टूडेंट्स हैं आप लोग, ऑफकोर्स देखे होंगे, और तो याद रखिएगा अभी आपने चैप्टर को रिकॉल मेरे साथ में थोड़ा किया है, अभी भी कोई भी डाउट्स होंगे, क्वेरीज होंगी, तो आप एक काम कर सकते हैं, मुझसे डिस्कस कर सकते हैं, ऑफकोर्स आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, या seven five six eight three eight seven six पे भी मुझे आप व्हाट्सएप कर सकते हैं। ऑलराइट, इसके अलावा याद रखिएगा अभी आप इसी बुक को अपने ऑफकोर्स अब आप चाहें तो फटाफट से हार्डली थर्टी मिनट्स का टाइम लगेगा अगर आपने पहले पढ़ रखा है, इन्हीं दोनों चैप्टर्स को फटाफट रिवाइज कर लीजिएगा। मैं आपको इंश्योर कर रहा हूँ लगभग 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 टेन टू ट्वेल्व मार्क्स के लिए चैप्टर एग्जाम में कंफर्म आएंगे। ऑलराइट, सो बने रहेगा, और सीरीज आ रही है, कॉर्पोरेट रिस्ट्रक्चरिंग पे आने वाली है। ऑलराइट, वैसे कंटिन्यू चल रही है, आप चाहें नए अगर देख रहे हैं, आप पहली बार देख रहे हैं तो देखिएगा यार ऑलरेडी अवेलेबल चैनल पे आप जाके इनको एंजॉय कर सकते हैं। कॉर्पोरेट स्ट्रक्चरिंग पे अवेलेबल है। सर कॉर्पोरेट डिस्प्यूट का क्या हो रहा है, वो भी आ रहा है, जी हाँ, कल वो आपके लिए आ रहा है कॉर्पोरेट डिस्प्यूट, सो उसके लिए भी प्रिपेयर हो जाएगा। सर मैं गवर्नेंस आता हूँ, गवर्नेंस की कुछ हमने ऑलरेडी अपलोड कर रखी है, याद रखिएगा वो भी आने वाली है। और सर मैं सीएफएल, सीएफएल की कुछ अपलोड कर रखी है, वो भी आने वाली है। ऑलराइट, सो याद रखिएगा मैं 21 से लेके 31 के बीच में, ऑफकोर्स 31 जुलाई से 31 जुलाई के बीच में बहुत जबरदस्त चीज देने वाला हूं, मतलब एग्जाम में क्रैक करने का रामबाण। 10 दिन बने रहना, आपको कोई नहीं हो सकता एग्जाम पास करने से, प्रोवाइडेड that आप पूरी डिसिप्लिन के साथ में याद रखिएगा उन इस स्टेप्स को फॉलो जरूर कीजिएगा। ऑलराइट, एंजॉय कीजिएगा, गुड बाय।